Aprajita Puja ke Bina Sampann Nahih hota hai Sardiya Navratra. मान्यता यह है कि विजयादशमी पर जब माताओं की विदाई होती है तो उस समय अपराजिता फूल से पूजा की जाती है, तभी शारदीय नवरात्र सार्थक होता है। ऐसी मान्यता है कि जब श्री राम रावण से युद्ध करने जा रहे थे तब उन्होंने माता अपराजिता की पूजा की और विजयादशमी पर प्रस्थान कर रावण को वध किया था। इस तरह से विजयादशमी पर अपराजिता फूल से पूजा की जाती है और अभयदान मांगा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि अपराजिता फूल से पूजा करने के पश्चात कभी भी असफलता नहीं होती है और हर कार्य सही ढंग से होता है। इस तरह से विजयादशमी पर माताओं को विदाई करने से पूर्व अपराजिता फूल से पूजन किया जाता है। यही महत्वपूर्ण बात बतलाया गया है। तभी शारदीय नवरात्र संपन्न होता है। बहुत बहुत धन्यवाद।